नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद बाकोलिया एक बार फिर से आप सभी का हमारी YouTube channel Dhairya study point पर स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं धर्म सुधार आंदोलन। पिछला जो टॉपिक रहा था पुनर्जागरण, आज की वीडियो में अपन धर्म सुधार आंदोलन के बारे में डिस्कस करेंगे। आप सबको पता है बीए पार्ट फर्स्ट का सेमेस्टर सेकंड का, चाहे आप नॉन स्टूडेंट हो चाहे रेगुलर स्टूडेंट हो, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। सेमेस्टर सेकंड में आधुनिक विश्व का इतिहास आपकी बुक चलती है, उसके अंतर्गत ये यूरोप में धर्म सुधार आंदोलन स्टार्ट हुआ था, उसके बारे में बढ़िया तरीके से डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में अपन जानेंगे कि धर्म सुधार आंदोलन क्या था, धर्म सुधार आंदोलन के कारण कौन-कौन से थे, इसमें पुनर्जागरण का प्रभाव, धार्मिक कारण पढ़ेंगे और इसके बाद में अपन राजनीतिक कारण पढ़ेंगे और फिर तात्कालिक कारण अपन इस वीडियो में पढ़ने का प्रयास करेंगे। स्क्रीन पर आपको दिख रहा है आपका सिलेबस और पुनर्जागरण के बाद इसमें प्रति सुधार आंदोलन, सुधार आंदोलन और प्रति सुधार आंदोलन दिख रहा है। भ्रमित मत हो जाना, सुधार आंदोलन का मतलब क्या है, धर्म सुधार आंदोलन ही है। तो यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, क्योंकि इस प्रकार की वीडियो मैं यहाँ पर लेकर आता रहता हूँ। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपन को पता होना चाहिए कि धर्म सुधार आंदोलन होता क्या है। यदि इसको समझ गए तो ये सारे के सारे जो कारण दे रखे हैं इनको चुटकियों में समझा दूंगा मैं, ठीक है। आपके सामने दिख रहा है इसकी शुरुआत 1517 में हुई थी, यानी आप मान सकते हो सोलहवीं शताब्दी, सोलहवीं शताब्दी को इसकी शुरुआत हुई थी। पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि जो पुनर्जागरण था, यदि आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो उसको देखना, क्योंकि ये एक दूसरे से जुड़ी हुई है। पुनर्जागरण की शुरुआत चौदहवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी के बीच में मानी जाती है, ठीक है। जैसे ही पुनर्जागरण समाप्त हुआ, यानी उसका अंत हुआ, उसके जस्ट बाद में ही ये धर्म सुधार आंदोलन स्टार्ट हो गया यूरोप में। ये धर्म सुधार आंदोलन, जैसे आप ऐसा मानो कि एक मूवी का सबसे पहले ट्रेलर आता है और उसके बाद में जो मेन मूवी होती है वो आती है। ट्रेलर यहाँ पर यूरोप में क्या है, पुनर्जागरण, और मेन जो मूवी है वो धर्म सुधार आंदोलन है। पुनर्जागरण सिर्फ ट्रेलर है, ट्रेलर, और धर्म सुधार आंदोलन क्या है, मूवी है। तो कुछ काम तो यूरोप में इसने कर दिया पुनर्जागरण ने, और कुछ काम अब ये बाकी बचा जो काम है ना वो धर्म सुधार आंदोलन करेगा। धर्म सुधार आंदोलन में क्या था कि जो यूरोप था, ये यूरोप महाद्वीप है, यूरोप महाद्वीप में ईसाई धर्म चलता था, ईसाई धर्म, ईसाई धर्म चलता था। और इसका जैसे ईसाई धर्म का संस्थापक कौन था, ईसा मसीह है, आप नाम सुनते हो, ईसा मसीह इसके संस्थापक थे, जिनको सूली पर लटका दिया गया था वहाँ के लोगों द्वारा। तो आप इसकी फ़ोटो कभी-कभी ऐसे देखते हो, जैसे ऐसे सूली पर लटके हुए, जैसे आपने मूवी में देखा होगा, पीके मूवी यदि आमिर खान की जो मूवी है उसमें भी आपने देखा होगा कि वो शराब की बोतल लेकर चर्च में घुस जाता है, यानी उसमें अंदर चला जाता है और वहाँ पर है ना शराब वर्जित है। तो वहाँ पर एक मूर्ति आप देखते हो ऐसे गर्दन करके लटके हुए, तो वो कौन है? ईसा मसीह है, जिनको सूली पर लटका दिया गया था। तो इसका जो प्रमुख होता था उसको यूरोप में किस नाम से जाना जाता था? पोप। और उसके जो नीचे अधिकारी होते थे उनको प्रमुख अधिकारी मान सकते हैं, धर्माधिकारी जिसे, यानी धर्माधिकारी भी अपन बोल सकते हैं। और इनका जो स्थान होता था उसको चर्च कहा जाता है। जैसे भारत में मंदिर होते हैं उसी प्रकार यहाँ पर यूरोप में चर्च होते थे। जिस प्रकार भारत में जो हिंदू धर्म है उनका जो मंदिर में है, मंदिर में, मंदिर को चलाने के लिए कौन होता है? ब्राह्मण होता है। उसी प्रकार यहाँ पर चर्च को चलाने के लिए पोप होता था और उसके नियम यहाँ पर लागू किए जाते थे और उसके नीचे अधिकारी होते थे, ठीक है ना। तो क्या हुआ कि जब ईसा मसीह था ना, उस टाइम तो इस धर्म में कोई बुराइयाँ नहीं थी। बाइबल इन्होंने लिखी और उसमें अच्छे अच्छे विचार थे, यानी लोगों के भले के लिए काफ़ी सारी चीज़ें ईसा मसीह ने लिखी थी। उस टाइम बिल्कुल परफेक्ट धर्म था। लेकिन समय के साथ सोलहवीं शताब्दी तक आते आते इसमें बुराई आ गई, पोप भ्रष्ट हो गया और जो इनके अधिकारी थे वो भी भ्रष्ट हो गए, जनता का शोषण करने लगे। तो यहाँ पर आपको ये जो शब्द दिख रहा है धर्म, तो ये धर्म किस धर्म में सुधार करने की बात हो रही है? यहाँ पर ईसाई धर्म में सुधार करने की बात हो रही है। मैं एक पॉइंट में इसको सीमित करूं तो धर्म सुधार आंदोलन किस धर्म में सुधार करने के लिए आया था? तो ईसा जो ईसाई धर्म है उसमें जो आई बुराइयों, पोप और चर्च में जो बुराइयाँ आ गई थी उनको दूर करने का प्रयास किया गया था। स्टार्ट हुआ था पंद्रह सौ सत्रह को, ठीक है, इसे अपन सोलहवीं शताब्दी भी बोल सकते हैं। यहाँ तक बात क्लियर हो गई होगी, अब आपको ज़्यादा समस्या नहीं आने वाली, ठीक है। तो अब अपन पढ़ेंगे इसके कारण। धर्म सुधार आंदोलन के कारण क्या थे? तो पहला कारण आपके सामने ये ट्रेलर ही आ गया इसका, ठीक है ना। पुनर्जागरण का प्रभाव। पुनर्जागरण जैसे ही खत्म हुआ तो इसके प्रभाव तो होंगे ना, अपन ने वहां पर प्रभाव भी पढ़े थे, परिणाम भी पढ़े थे। पुनर्जागरण के आने से लोगों में विवेक और तर्क करने की क्षमता आ गई। अब वो पोप के द्वारा जो नियम बनाए गए थे, ये ये जो पोप था ना और इसके जो अधिकारी थे वो तो भ्रष्ट हो चुके थे। अब बाइबल में जो अच्छे अच्छे विचार थे उसको तोड़ मरोड़ कर ये प्रस्तुत करते थे जनता के सामने।
अब यहाँ तो भाई तर्क आ गया तो इनकी थोड़ी चलेगी। जहाँ पर ये तर्क आ जाता है ना, लोगों के अंदर विवेक आ जाता है, तो कोई भी जो भी कोई बात बोलता है ना उसको ऐसे कैसे एक्सेप्ट नहीं करते। ऐसे ही यूरोप में जो सामने वाला बंदा बोल रहा है उसकी बातों को ऐसे कैसे एक्सेप्ट नहीं करते थे, वो तर्क करते थे। इस कारण ये धर्म सुधार आंदोलन आया। तो पहला जो कारण है पुनर्जागरण का प्रभाव। दूसरा धार्मिक कारण है। धार्मिक कारण में जो ईसाई धर्म था उससे संबंधित ये सारे के सारे पॉइंट आ जाएंगे। पहला है पोप की सांसारिकता एवं विलास प्रियता। ये क्या है भाई साहब, इसमें आपको शब्द दिख रहा होगा पोप, तो आप समझ ही गए, ईसाई धर्म का प्रमुख होता था एक, उसके नीचे अधिकारी होते थे। सांसारिकता का मतलब आप जानते हो कि संसार में अपन सब सांसारिक हैं। जो बंदा इस संसार में आया है वो शादी करता है, शादी करने के बाद में घर गृहस्थी में पड़ जाता है, उनके बच्चे हो जाते हैं, उनकी शादी शादियाँ करनी पड़ती हैं, तो वो सारी की सारी जो प्रोसेस होती है वो क्या है, सांसारिकता, ठीक है ना। तो जो पोप था वो तो धर्म को चलाने वाला था ना, लोगों को धर्म के बारे में बताता था। तो ईसाई धर्म में ये है कि पोप है ना जो शादी नहीं कर सकता, सांसारिक जीवन नहीं जी सकता, लेकिन इसने क्या किया कि वो सांसारिक जीवन जीने लगा। पोप पूरी तरीके से भ्रष्ट हो चुका था, विलासितापूर्ण जीवन जीने लगा, अच्छी अच्छी वस्तुओं का भोजन करने लगा। जैसे एक साधु है वो सांसारिक नहीं हो सकता, नियम तो कहता है कि वो सांसारिक नहीं हो सकता, लेकिन कुछ होते हैं जो सांसारिक जीवन जीने लग जाते हैं। तो ये जो पोप था ना वो सांसारिक जीवन जीने लगा। और जो चर्च होता था वहाँ पर भिक्षुणियाँ भी तो होती थी ना, जो ईसाई धर्म को मानने वाली, कुछ महिलाएं भी होंगी, तो उनसे ये नीचे नीचे संबंध बनाता था और उनके जो बच्चे हो जाते थे उनको है ना जो ईसा मसीह के संतान बोल दिया करता था ये। तो नीचे नीचे कांड कर रहा है, सांसारिक जीवन जी रहा है। जो चर्च होता था ना चर्च, उसके अंतर्गत महिलाएं भी तो शामिल थी ना, तो उनसे ये अनैतिक संबंध बनाता था, इसीलिए है ना जो भ्रष्ट हो चुका था। एक तो इसकी ये बुराई थी। दूसरी पादरियों की अनैतिकता। ये जो पादरी होते थे ना वो इनके नीचे ही होते थे। और आप यूरोप में सुनते हो तीन वर्ग थे, उच्च वर्ग, मध्यम वर्ग और निम्न वर्ग। उच्च वर्ग में कौन आते थे? पादरी। जैसे भारत में सबसे ऊपर स्थान किसका दिया गया था? ब्राह्मण को। उसी प्रकार ये पादरी आते थे, तो इनके नीचे होते थे। और ये जो पोप था ना वो इनको इनका समर्थन करता था। इनका समर्थन मिलने के कारण ये अनैतिक कार्य करने लग गए। इस शब्द को समझो, नैतिक कार्य क्या होता है? नैतिक कार्य अच्छे मार्ग पर चलना, किसी को हर्ट नहीं करना, किसी को दुख नहीं पहुंचाना, सही को सही बोलना, गलत को गलत बोलना। लेकिन अनैतिक लगते ही इस शब्द का उल्टा अर्थ हो जाता है कि ये जो पादरी है ना भ्रष्ट हो चुके थे, अच्छे मार्ग पर नहीं चलते थे। और ये क्या करते थे कि जनता के ऊपर जो कर लगाते थे और पैसे उनके पास में लेते थे। इनके पास में जो पैसा आता था उससे बढ़िया तरीके से ज़िंदगी जीते थे, भोग विलास ज़िंदगी जीते थे। तो एक ये बुराई हो गई, जनता परेशान होगी पूरी तरीके से। धर्माधिकारियों द्वारा अपने कर्तव्यों की उपेक्षा।
धर्माधिकारी कौन थे? जो पोप के नीचे काम करते थे। पोप जिन अधिकारियों की नियुक्ति कर रखा था वो ही हैं ये धर्माधिकारी। इनका कर्तव्य क्या होना चाहिए? इनका कर्तव्य होना चाहिए कि जनता को धर्म की सही जानकारी दे, उनको जो धर्म में बताया गया है वो सारी सारी चीज़ें बताए ताकि उनका जीवन सुखी हो सके। लेकिन ये उस कार्य का निर्वहन सही तरीके से नहीं करते थे और ये भी भोग विलास में डूब गए। जो पैसा आता था उनसे बढ़िया तरीके से शराब पीना ये सारी सारी चीज़ें ये लोग करने लग गए थे। ये लोग इनको नहीं करना चाहिए था लेकिन ये करने लग गए। तो एक कारण ये भी माना जा सकता है धर्म युद्ध। यहाँ पर पिछली वीडियो में भी मैंने बात की थी कि जो ईसाई धर्म को मानने वाले वर्सेज तुर्क जो मुसलमान होते थे, इनके बीच में 200 वर्षों तक युद्ध चला। इस युद्ध में ये तो हारे और ये तुर्क है ना जो जीत गए। तो ईसाई धर्म के बहुत सारे लोग है ना इस इन युद्धों में मारे गए, यानी लगभग लगभग आठ युद्ध हुए इनके बीच में और सबसे ज़्यादा लोग है ना जो ईसाई धर्म के मारे गए। इससे यूरोप की जनता नाराज़ थी। पोप के यानी इस पर पोप पर है ना जो यहाँ की जनता नाराज़ थी और एक कारण अपन ये भी मान सकते हैं। इसके बाद में आपके सामने दिख रहा है चर्च की दमन नीति। जो चर्च था वो बहुत सारी नीति ऐसी बनाता था कि जनता इनसे परेशान थी। ये जो चर्च था इनकी यदि जो नियम बनाया है इनकी बातों को यदि जनता नहीं मानती है तो ये ऐसे कठोर कानून जारी करता था कि लोगों को जला भी दिया जाता था। यदि चर्च का पोप का कोई विरोध करे तो उसको जला दिया जाता था। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं ना जो ऐसी ऐसी नीतियाँ बना रहा था तो लोग सुखी कहाँ रह सकते हैं, विरोध ही करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर देख रहे हो चर्च की आंतरिक दुर्बलताएं। चर्च के अंदर जैसे चर्च के अंदर पोप भ्रष्ट हो चुका है, पोप में जो प्रमुख अधिकारी था वो भ्रष्ट हो चुका है, इसके अधिकारी भ्रष्ट हो चुके हैं, धन कमाने की सोच रहे हैं, तो ये सारी सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। इस दुर्बलता के कारण भी धर्म सुधार आंदोलन स्टार्ट हुआ। यहाँ पर आपके सामने दिख रहा है चर्च के द्वारा जनता का आर्थिक शोषण। आर्थिक का मतलब अर्थ, अर्थ ये जो इनकम है ना उसकी बात कर रहा हूँ, धन, यानी इतने टैक्स लगा दिए, आगे पढ़ेंगे अपन, इतने टैक्स लगा दिए इन्होंने चर्च के द्वारा कि जनता का पूरी तरीके से शोषण किया गया। और शोषण जब आप करोगे किसी का तो एक दिन विरोध तो होगा ही। इसके बाद में धार्मिक कारण समाप्त होते हैं। राजनीतिक कारण, पोप का राजनीतिक कार्यों में हस्तक्षेप करना। यहाँ पर एक बात आप नोटिस करोगे कि पोप का कार्य तो धर्म की, धर्म से संबंधित था ना, लोगों को अच्छी अच्छी चीज़ें सिखाना जो धर्म में, जो ईसाई धर्म में दे रखा है वो सारी सारी चीज़ें सिखाना, लेकिन फिर ये राजनीति में क्यों हस्तक्षेप कर रहा है, इसको तो नहीं करना चाहिए। जैसे एक साधु है, जैसे बात मान ली कोई साधु है और वो राजनीति में हस्तक्षेप कर रहा है तो थोड़ा अलग लगता है, क्योंकि साधु है उसको तो तपस्या करनी चाहिए। उसी प्रकार ये पोप राजनीति में, यूरोप की राजनीति में हस्तक्षेप कर रहा है।
यूरोप की राजनीति में हस्तक्षेप कर रहा है। यहाँ का जो राजा है, कोई तो राजा होगा ना, यूरोप का शासन चलाने वाला कोई तो राजा होगा ना, उसको ये पद से हटा सकता था, इसकी इतनी पावर चलती थी। जैसे अन्य राष्ट्रों से विदेशी संबंधों में भी यह हस्तक्षेप करता था, इसको एडवाइस देता था कि तू उस अन्य जो देश हैं उनसे संबंध नहीं बनाएगा। तो ये सारी सारी चीज़ें है ना, ये राजनीति में ना हस्तक्षेप करने लगा था और राजा भी इनसे परेशान थे, तो ये ऐसा नहीं करना चाहिए था, तो ये भी कारण हो जाएगा। इसके बाद में राजाओं की महत्वाकांक्षा, जैसे ही पुनर्जागरण समाप्त हुआ, पहले राजा है ना जो पोप के नियंत्रण में कार्य करते थे, लेकिन जैसे ही पुनर्जागरण समाप्त हुआ तो इनकी महत्वाकांक्षा बढ़ने लगी। ये यह सोचने लगे कि कब तक अपन पोप के नीचे कार्य करेंगे, अपना वर्चस्व भी, वर्चस्व भी तो होना चाहिए ना। राजा का कार्य है जनता पर शासन करना, लेकिन ये बीच में आ रहा है तो इनको बुरा नहीं लगेगा, इनकी महत्वाकांक्षा बढ़ेगी, ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्र मेरा अधिकार हो। लेकिन यूरोप के अधिकतर क्षेत्रों पर इस पोप का अधिकार था, तो इनकी जो महत्वाकांक्षा है वो भी एक प्रमुख कारण अपन मान सकते हैं। इसके बाद में अपन देखेंगे चर्च के न्यायालय। अब देखो चर्च है ना जो न्यायालय भी चला रहा है, ये धर्म से संबंधित था, और यहाँ पर न्यायालय में देखो विवाह से संबंधित मामले, तलाक से संबंधित मामले, संपत्ति से संबंधित मामले, इस पर है ना जो ये न्याय करता था। न्याय तो करता था लेकिन न्याय भी बढ़िया तरीके से नहीं करता था, इसमें भी भ्रष्ट अधिकारी बैठे होंगे इसके पोप के। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। तो चर्च, चर्च का जो न्यायालय है ना वो भी भ्रष्ट हो चुका था, ठीक है। यहाँ पर आप बात करोगे चर्च के पास अपार धन संपत्ति, चर्च के पास में है ना जो भूमि की कमी नहीं थी। इस ऐसा माना जाता है कि यूरोप का एक तिहाई भाग इस चर्च के नियंत्रण में था। अब इसके पास में इतनी भूमि होना ये बताता है कि ये धर्म के बारे में तो ये धर्म तक ही सीमित नहीं था, यानी इसके अंदर जो भी अधिकारी थे वो पूरी तरीके से भ्रष्ट हो चुके थे, इतना आप समझो बस। इसके बाद में तात्कालिक कारण है पाप मोचन पत्र, ये तात्कालिक कारण बना, ठीक है। ये मैं थोड़ा सा यहाँ पर मैंने छोड़ दिया इसको, ठीक है, इसको मैं अभी समझा दूंगा आपको। पोप अलेक्जेंडर षष्ठम, ये प्रभु कहना जो पोप हुआ, इसके बाद में पोप लियो दसम आया। तो ये जो पोप अलेक्जेंडर षष्ठम था, इसके समय तो इतना भ्रष्टाचार फैल गया था कि हर रात को तीन से चार लाशें हैं ना जो सड़कों पर मिलती थी हर रोज़। तो इतना भ्रष्टाचार इस समय फैल गया था, इसके समय भी भ्रष्टाचार कम नहीं था, ठीक है। इसका तात्कालिक कारण क्या होता है? तात्कालिक कारण का मतलब है कि उस टाइम जैसे ही धर्म सुधार आंदोलन स्टार्ट हो उस टाइम मेन कारण क्या था, ठीक है। तो इसका पाप विमोचन पत्र था। इस पोप ने है ना जो यूरोप में पाप मोचन पत्र शुरू कर दिए। ये क्या होते थे कि कोई भी व्यक्ति है ना जो इनको लेकर, जैसे एक प्रकार से आप बुक ही मान लो, ठीक है, इनको खरीद कर पोप के पास में खरीद कर पापों से मुक्ति पा सकता था। क्या आपके माइंड में ये बात माइंड की कसौटी पर खरी उतर रही है, तर्क पर खरी उतर रही है कि ये जो बुक होती थी उससे पापों से मुक्ति पाई जा सकती है? क्या आप मान लीजिए गलत कर्म कर रहे हो और पोप के पास में जाओ उस टाइम और उससे बोलो कि मुझे एक बुक दे दो ताकि मैं पापों से मुक्ति पा सकूं, ऐसा हो सकता था क्या? तो ये पाप मोचन पत्र भी धन कमाई का साधन होता था। अब जो पोप है वो फोकट में थोड़ी दे देगा जनता को ये पाप मोचन पत्र, पैसे लेता था। तो बुरी तरीके से लूटने का कार्य है ना जो इस पोप ने किया। तो ये सारे के सारे कारण धर्म सुधार आंदोलन के उत्पन्न होने के प्रमुख कारण माने जा सकते हैं सारे के सारे। अगली वीडियो में इसके जो प्रभाव हैं और इसके जो परिणाम हैं उन पर अपन डिस्कस करेंगे कि धर्म सुधार आंदोलन का रिजल्ट आखिरकार में क्या निकला। जिस प्रकार आप एग्जाम देते हो तो उसका रिजल्ट आता है, उसी प्रकार इसका भी कुछ न कुछ रिजल्ट जरूर आया होगा, उस पर अपन बढ़िया तरीके से डिस्कस करेंगे। यदि चैनल पर नए हो तो चैनल पर जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में लिखना न भूलें। कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में लिखें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.